अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ड्रामा से Ehsaan Faramosh के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे ये नवाल जो हमजा की बदतमीजी पर ये रिश्ता तोड़ चुकी हैं और हमजा के घर वालों को भी बता देती हैं। मगर अब व्यूअर्स ये फलक डाइन तो नवाल का जीना हराम करके रख देने वाली है, मगर वो अपना अंजाम भूल गई कि उसके साथ क्या होगा। ये फलक जो कि हक महर की सारे के सारे रकम दे चुकी है इस मारिया को, और मारिया भी इस फलक को ऐसा लपेट रही है कि इसे उल्लू बना रही है। वो तो इस फलक को बाद में मालूम होगा। अब मारिया ने और पैसों की भी डिमांड कर ली क्योंकि इस फलक को करोड़ों की जरूरत है। तो बस फिर ये फलक लॉयर से बात कर चुकी है इस घर को बेचने की, और इसके बारे में नवाल को इल्म नहीं होता। वो तो इस फलक को साफ इनकार कर चुकी थी, मगर ये तो कुछ दिन बीतने के बाद लॉयर से इसे मालूम होता है। तो नवाल फौरन से फलक के पास चली आती है, उसे अपनी तरफ मुतवज्जह करती है, क्योंकि इस फलक के तो नखरे खत्म नहीं हो रहे थे। क्या तुमने ब्रोकर से कहा है कि ये घर बेचे? तो फलक हामी भरती है और साथ ही ये भी कह देती है कि मैं कौन सा पूरा घर बेच रही हूँ, अपना हिस्सा तो बेच रही हूँ और इस हिस्से पे मेरा पूरा हक है, मैं जो चाहे मर्जी करूँ। आज तो नवाल की हैरत की कोई इंतहा नहीं रहती कि फलक इस हद तक भी कर सकती है। वो नवाल जो इसकी असलियत जाने के बावजूद भी सब्र कर रही थी, खामोश थी, सब कुछ उसने भुला दिया था, मगर इस फलक के रूप है कि खत्म होने का नाम नहीं ले रहे। अब ऐसे में यही नवाल है जो बिल्कुल अकेली पड़ गई है। वालदा का साया भी सर से छिन गया और अब ये फलक सर से छत भी छीन रही है, और तो और बाकी की कसर ये हमजा पूरी कर रहा है। ऐसे में नवाल बहुत ज्यादा डिप्रेस्ड है। बज़ाहिर वो ऑफिस में होती है मगर उसका दिमाग कहीं और ही होता है। अब ऐसे में कबीर जो कि नवाल को अच्छे से समझ चुका है और नवाल कबीर को अच्छे से जान चुकी है। ऐसे में कबीर जब नवाल के पास आता है तो उसे गुमसुम देखता है, तो वो उससे बात करने लगा। ऐसे में फलक का भी जिक्र हो जाता है तो कबीर नवाल से कह देता है, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन पर अच्छी सोबत का भी कोई असर नहीं होता, क्योंकि वो फलक को भी अच्छी तरह से देख चुका है और इस नवाल की नेचर को भी जान चुका है। उसे हैरत होती है कि किस तरह से दो ऑपोजिट हैं, मगर उधर नवाल की जान तो इस हमजा ने खाई है। वो ये रिश्ता तोड़ चुकी है, कह चुकी है, मगर हमजा तो मानने के लिए तैयार नहीं होता। उस पर जोर जबरदस्ती करने लगा, फोन करके उसे धमकाता है, नवाल मेरी बर्दाश्त का और इम्तिहान मत लो। तो आज फिर नवाल भी गुस्से से उसे चिल्लाते हुए कह देती है, अगर तुमने अपना रवैया मेरे साथ नहीं बदला तो मुझे भूल जाओ। ये सब सुनकर तो इस हमजा का गुस्सा आने लगा कि ये नवाल अपने आप को समझती क्या है, और देखते ही देखते ये हमजा का दिमाग और भी खराब हो जाएगा, क्योंकि ये इंसान तो ऐसा है कि जिस चीज की भी जिद कर ले उसे हासिल करके छोड़ता है, या हासिल नहीं कर पाता तो उसे तबाह कर देता है। अभी इस हमजा का चैप्टर क्लोज नहीं हुआ था, उसकी परेशानी खत्म नहीं हुई थी कि इस नवाल के लिए और परेशानी बढ़ जाती है। ये फलक अपना घर अपना हिस्सा बेच देती है, लॉयर उसे डॉक्यूमेंट्स पर सिग्नेचर करवाता है। तो आज फलक बहुत ज्यादा उदास है, बहुत दुखी होती है और अपनी माँ को बहुत याद भी करती है। अब यूं ही देखते ही देखते इस फलक की कारस्तानियां और भी बढ़ने लगती हैं। वो नवाल को और ज्यादा तंग करती है, परेशान करती है, वो भी जानबूझकर।
एक दिन जब नवाल ऑफिस से घर वापस लौटती है तो केकों की आवाज़ उसके कानों में पड़ती है। वो एकदम से हैरान हुई, मगर जब अंदर आती है तो मंजर ही कुछ और है। फलक जो कि अपनी दोस्तों के साथ बैठी यहाँ पर पार्टी कर रही है, हंस खेल रही है, केकों की आवाजें गूंज रही हैं, तो चिल्लाते हुए नवाल कह देती है, क्या चल रहा है यहाँ, शर्म नाम की कोई चीज है फलक? वो तो जज्बाती हो गई। अम्मी को गुजरे हुए कितना अरसा हो गया फलक, और तुम यहाँ पर ये सब कुछ कर रही हो, तुम्हें शर्म नहीं आती? तो ये फलक मैडम उठ खड़ी हुई, क्या बदतमीजी है ये? तो नवाल दो टोक कह देती है, आज के बाद तुम्हारी फ्रेंड्स इस घर में ना आए, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। मगर ये फलक तो जानती थी कि इसने अब नवाल के साथ क्या करना है। अगर आपको मसला है तो आप कहीं और चले जाएं। नवाल तो सुनते ही हैरत ज़दा रहेगी, फलक तुम मुझे यहाँ इस घर से निकलने का कह रही हो? जी इसी में ही आपकी बेहतरी है, क्योंकि अब आपका यहाँ पर रहना मुहाल हो जाएगा। और ये फलक ऐसा सब कुछ करके दिखाएगी। अपना हिस्सा तो ये बेच चुकी है, अब इसकी नजर नवाल के हिस्से पर है कि मैं इसे ऐसा तंग करूं, ऐसा नाचना चाहूं कि ये नवाल इस घर से खुद ही दफा हो जाए और यूं ये घर, ये सब कुछ मेरा हो जाएगा। मैं सुकून से यहाँ पे रहूंगी, पार्टी करूंगी। मगर नवाल तो फलक इन बातों की वजह से बहुत ज्यादा परेशान होती है और हैरत ज़दा अलग से। ये फलक इतनी बेहिस निकलेगी, इतनी Ehsaan Faramosh निकलेगी, मैं कभी सोच नहीं सकती थी। मामा ने उसके साथ क्या ना किया, इसे कितना प्यार दिया, मगर इधर इस फलक को कोई परवाह नहीं होती। वो तो कमरे में बैठी बड़ी मजे से अपना मैगजीन पढ़ रही है और अपनी तस्वीरें देख देख कर खुश हो रही है। ऐसे में नवाल यहाँ पर आई तो उसे कोई परवाह नहीं होती, वो वैसे ही स्टिल मुस्कुरा रही होती है। उसे जरा भर भी एहसास नहीं होता कि आज उसने नवाल का कितना दिल दुखाया, क्योंकि ये फलक है ऐसी। ये तो नवाल को अब मालूम हुआ कि कबीर भाई, आलिया भाभी सब सच्चे थे, मैंने इसे पहचानने में गलती कर दी। मगर अब तो ये वक्त इस फलक को बताएगा कि उसके साथ होने क्या वाला है। जिस पैसे की खातिर उसने एक एक से लड़ाई की, एक एक को नोचा, एक एक को काट खाया, आज वो अपना वही पैसा किसी और को सौंप रही है। अब जैसे ही फलक के हिस्से का वो घर, वो हिस्सा सेल होता है तो उसकी बहुत भारी कीमत उसे मिलती है और वही सारी की सारी रकम यानी करोड़ों में वो जाकर इस मारिया को दे आती है, वो भी बड़ी इज्जत के साथ। सारा पैसा उस पर लुटा दिया, हक महर की सारी रकम भी दे दी और अब ये भी। और ये मारिया तो जानती थी कि इस फलक की दुखती रग क्या है। असल में तो वो फलक को नचाए इसीलिए रही थी ताकि जितना मेरा फायदा हो सकता है इससे मैं फायदा हासिल कर लूं, चाहे इसका घर बर्बाद करके ही क्यों ना सही। अब आखिर ये मारी अपने इरादों में कामयाब हो गई ना, सारी रकम इसके हाथ लग गई और वो ये रकम लेकर नौ दो ग्यारह कर देगी और बाद में कोई बहाना कर देगी इसमें क्या हुआ फलक, हो जाता है, वैसे भी तुम्हारी थोड़ी ना इन्वेस्टमेंट थी, वो उन प्रोड्यूसर साहब की भी थी, या फिर हो सकता है वो प्रोड्यूसर पे ही इल्जाम लगा दे कि वही लेकर भाग गया, तो इसमें भला मैं क्या कर सकती हूँ। और वैसे भी अगर मुझ पर इतना एतबार नहीं था तो फिर ना देती, तुमने रकम मुझे खुद ही दी थी। और ऐसे ही उसे डी वैल्यू भी कर देगी।
और उसका पैसा हथिया भी लेगी। खैर अब ये कुछ तो हो गया फलक के साथ, वो तो वक्त इसे बताएगा कि इसका अंजाम क्या होने वाला है। मगर वहां पर हमजा जो कि बहुत ज्यादा परेशान होता है कि नवाल मुझसे ये रिश्ता नहीं तोड़ सकती, तो ऐसे में हमजा जो कि बदले लेने का तो वैसे भी आदी है और ये फलक इसको भी क्या चाहिए, तो बस फिर दोनों ही एक दूसरे को टकरेंगे, यानी हमजा और फलक के टाकरे मिलेंगे और हमजा फलक से चुपके निकाह कर लेगा, इतना तक कि अपनी फैमिली को भी नहीं बताएगा, किसी को मालूम नहीं होगा। ऐसे में वो नवाल को भी नीचा दिखा देगा, उससे बदला ले लेगा। और इस फलक को क्या चाहिए, बस पैसा, जो कि हमजा के पास बहुत है। मगर हमजा को ये मालूम नहीं कि फलक जैसी बीवियां जब मिलती हैं, यानी बीवी मिलती है तो वो कंगला करके छोड़ती है अपने शोहर को। अब भी उस ड्रामे में बहुत सारे और भी ट्विस्ट आने वाले हैं। वहां पर कबीर जो कि नवाल को समझ चुका है और नवाल भी वो हकीकत जान चुकी है कि कबीर कितना सुलझा हुआ इंसान है, इज्जत देता है, जैसे फलक कहती है वैसा हरगिज नहीं, और खास तौर पर उसे इल्हाम की फिक्र भी होती है। तो बस फिर दोनों का इंटेंट एक दूसरे की तरफ से बढ़ने लगेगा। खैर व्यूअर्स, अभी तो बहुत सारे ट्विस्ट आने हैं, इस फलक ने अपना अंजाम भी देखना है। तो होप सो आगे की कुछ कहानी सुनने के बाद आपको भी सस्पेंस होगा कि आखिर क्या होगा इस फलक का अंजाम, और इस हमजा ने मुंह के बल भी तो गिरना है। तो इसके लिए आप ड्रामा से Ehsaan Faramosh की मुकम्मल कहानी देख सकते हैं, वो भी हमारे चैनल पर, या फिर आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके ये वीडियो देख सकते हैं। फिलहाल आज की प्रोमो के मुतल्लिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। क्या आपको भी लगता है कि ये मारिया फलक की करोड़ों का पैसा लेकर नौ दो ग्यारह हो जाएगी या पैसों को गायब कर देगी? इसके मुतल्लिक हमें अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। मजीद ड्रामाज रिव्यूज के लिए आप देखते रहिए Urdu tv.